नमस्कार, आप देख रहे हैं Asia News India. मैं आपके साथ प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ। आइए आज की खबरों पर एक नजर डालते हैं। सहरसा में बेटे ने पिता की गोली मारकर की हत्या। शराब पीने से मना करने पर गुस्साया युवक, कमर से पिस्टल निकाल सीने में दागी गोली। सहरसा के सोनबरसा में एक युवक ने अपने पिता के सीने में गोली मार दी। इससे पिता की मौके पर मौत हो गई। घटना सोमवार रात सोनबरसा थाना क्षेत्र के तमकुलहा गांव की है। मौत के बाद घर के लोग मामले को दबाना चाह रहे थे, लेकिन स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। सूचना पर देर रात पहुंची पुलिस ने सबको बरामद कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया, जबकि सभी घर के लोग फरार हो गए। मृतक की पहचान वार्ड नंबर सात निवासी सिकंदर यादव के रूप में हुई। घटना रात करीब आठ बजे की है। स्थानीय लोगों ने बताया कि सिकंदर के बड़े बेटे सोनू ने उसकी हत्या की। लोगों ने बताया कि वो नशेड़ी प्रवृत्ति का है। वह शराब के अलावा कई अन्य नशे का इस्तेमाल करता है। साथ ही लोगों ने बताया कि वह शराब भी बेचता था। सिकंदर यादव पुत्र के नशे की लत और उसके इस कारोबार का हमेशा विरोध करता था। सोमवार की रात भी सोनू कुमार नशे में धुत होकर घर पहुंचा। इसके बाद सिकंदर से उसकी कहा सुनी हुई। इसी बात पर सोनू ने हथियार निकालकर पिता के सीने में गोली दाग दी। इससे मौके पर ही सिकंदर की मौत हो गई। सोनबरसा पुलिस के अनुसार सिकंदर का भी पूर्व में आपराधिक इतिहास रहा है। वह जेल भी जा चुका है। सोनबरसा थानाध्यक्ष सुनील कुमार भगत ने बताया कि देर रात हत्या की सूचना मिलने पर सबको बरामद किया गया। नशे की हालत में पिता की हत्या कर सोनू कुमार फरार हो गया है। पुलिस उसकी गिरफ्तारी का प्रयास कर रही है। तो आज के लिए इतना ही। आगे तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। धन्यवाद।